Hello everyone, Dust of snow आपकी सिलेबस की First flight poem है। थोड़ी सी छोटी पोइम है, बस ये देखो दो स्टेंजा ही यहाँ पर है हमारे पास है, लेकिन मीनिंग जो है ना बेटा ये थोड़ा सा डिटेल में है, इसलिए मैंने इसके आपके पास पीडीएफ नहीं भेजा था। इसको हमें पहले पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद क्वेश्चन आंसर पे जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले देखो हमारे पास थ्री थिंग है। ये पहली चीज़ है हमारे पास Crow, दूसरा चीज़ है हमारे पास यहाँ पर hemlock, और तीसरा चीज़, तीसरी जो मेंशन है यहाँ पर स्नो है ना। तीनों चीज़ें जो है ना, स्नो और hemlock और उसके अलावा ये Crow, dust, dust of snow बोलो या स्नो बोलो, तो तीनों चीज़ें जो है ना ये नेगेटिव है बेटा। Crow जो होता है ना उसको भी हम नेगेटिव समझते हैं, हमारा जो कल्चर है इसमें मतलब हम्म, किसी की डेथ वगैरह पर खाना खिलाया जाता है Crow को। स्नो भी जो है वो सैडनेस को शो करता है, और hemlock जो है ना वो एक ऐसा ट्री है जो कि बहुत ज़्यादा पॉइजनस होता है, जो कि जहरीला ट्री होता है। तो क्या है कि एक जहरीला सा ट्री है जिसके पत्ते खाने से डेथ हो सकते हैं ना, इस तरह का है, मतलब बहुत ज़्यादा जहरीला है ये hemlock का ट्री, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें पहले नेगेटिव हैं। फर्स्ट स्टेंजा जो है वो नेगेटिविटी की बात करता है, और सेकंड स्टेंजा जो है वो बताता है कि नेचर की छोटी सी चीज़ हमें किस तरीके से हमारे पूरे डे को चेंज कर देती है। अब उस पोइम में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इसकी राइमिंग स्कीम बता देती हूँ। देखो Crow एंड स्नो और मी एंड ट्री, उसके बाद heart and part, mood and used, ठीक है। तो राइमिंग स्कीम क्या हो गई इसकी, ए बी ए बी, उसके बाद C D and C D. मतलब कैसे किया ये देखो, जो फर्स्ट लाइन है Crow वाली, इसको हमने ए लिख दिया। क्लो, Crow का किसके साथ हो रहा था मैच, स्नो के साथ, तो ए लिख दिया। मी जो है वो बी अलग राइमिंग स्कीम के साथ आया, तो यहाँ पर जो है बी, आर्ट जो है वो सी हो गया और पार्ट भी सी हो गया, तो मूड जो है वो डी बन गया और, और ये जो रूड है ये भी डी बन गया। तो राइमिंग स्कीम होगी A B A B C D C D, ठीक है। तो ये हमारी पोइम की राइमिंग स्कीम है। एक बार मैं बात कर लेती हूँ यहाँ पर इसके जो हमारे फिगर ऑफ स्पीच यूज किए गए हैं। सबसे पहले देखो फिगर ऑफ स्पीच में हम देखते हैं एलिट्रेशन का यूज, है ना। एलिट्रेशन कहाँ पर है, सबसे पहले हैज है, हैज और हार्ट, एक लाइन में दो साउंड रिपीट हो रही हैं, हैज है, है की साउंड, हैज हार्ट, तो ये कौन सा है हमारा एलिट्रेशन। एलिट्रेशन अगर आपको याद हो तो कौन सा फिगर ऑफ स्पीच था जिसमें कि साउंड रिपीट होती है, एलिट्रेशन। अच्छा, उसके बाद सेव्ड And saved some, save save, S S की साउंड जो है वो रिपीट हो रही है, यहाँ पर भी कौन सा है, एलिट्रेशन। तो जब भी साउंड की रिपीटेशन होगी वो हो गया हमारा एलिट्रेशन, ठीक है। अब चलते हैं एक और फिगर ऑफ स्पीच मैंने आपको बताया था साइनकोडिक, ठीक है, जो कि आप जो डाउट क्लास थी उसमें आपने पूछा था। साइनकोड, साइनकोडिक जो होता है बेटा, ये फिगर ऑफ स्पीच क्या बताया था मैंने, वोल पार्ट के लिए और पार्ट वोल के लिए जब यूज करते हैं तो वो होता है साइनकोडिक। मतलब अगर यहाँ पर ही has given my heart, art use कर रहा है किसके लिए, सिर्फ दिल को थोड़ी, दिल थोड़ी उसका चेंज हुआ था, या क्या था कि पूरा का पूरा पोइट का, अ, जो सेंटिमेंट थे वो चेंज हो गए थे। तो पूरी बॉडी के लिए, पूरे पोइट के लिए जब आर्ट को यूज कर रहे हैं तो ये है हमारा साइनकोडिक, ये फिगर ऑफ स्पीच है, ठीक है। अच्छा आगे देखो, ये बोल रहा है, अ, shook down on me, metaphor कहाँ पर यूज हुआ है, जब snow flakes from the hemlock tree, the dust of snow, uh, from the hemlock, hemlock tree. अब डस्ट क्या होती है, धूल, है ना, डस्ट जो थी स्नो की डस्ट, इसको कंपेयर डस्ट के साथ कंपैरिजन किया जा रहा है किसको, जो फ्लैक थे, स्नो फ्लैक्स, फ्लैक्स जो होते हैं टुकड़े, जो बर्फबारी जो हुई थी उसका स्नो के साथ कंपैरिजन किया जा रहा है, लेकिन कंपैरिजन में एज या लाइक का यूज नहीं है। जब बिना एज और लाइक के हम कंपैरिजन करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम, मेटाफर। तो यहाँ पर इन लाइनों में क्या, कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, यहाँ पर Dust of snow में मेटाफर बेटा, ठीक है, मेटाफर। तो ये चीज़ जो है ये भी आपको ध्यान रखनी है। तो फिगर ऑफ स्पीच मैंने आपको समझाया, सबसे पहले Dust of snow में मेटाफर था, उसके बाद यहाँ पर सेव्ड सम में और हैज हार्ट में एलिट्रेशन है, और हार्ट जो है वो साइनकोडिक है, और ये जो है हमारी पोइम में इस, इस तरीके से है, ठीक है। अब आगे देखो फिगर ऑफ स्पीच के बाद इसके जो मीनिंग है, <clears throat> सॉरी, पोइम का जो मीनिंग है उसको देखो। सबसे पहले पोइट बोलता है the way a crow shook down on me the dust of snow from the hemlock tree. सबसे पहले क्रो जो है वो नेगेटिव वर्ड है, आ, इसको भी अच्छा नहीं समझा जा सकता। उसके बाद स्नो जो है वो भी कहीं ना कहीं सैडनेस के लिए है, और हेमलॉक के बारे में तो बताया, हेमलॉक जो होता है पॉइजनस ट्री है। तीनों के तीनों नेगेटिव सिंबल यहाँ पर यूज कर लिए इसने। तो कहता है कि एक पेड़ के नीचे खड़ा हुआ है जो कि पेड़ है हेमलॉक का। कौन? Robert Frost poet. Robert Frost की एक पोइम हमने पढ़ी थी क्लास नाइन्थ में, द रोड नॉट टेकन। उसमें भी देखा था कि अपनी लाइफ के छोटे छोटे इंसिडेंट को डिस्क्राइब करके और बड़ा सा मैसेज देना Robert Frost की, अ, पोइट्री है जो उसकी एक खासियत रही है, है ना। तो अब क्या है, The way a crow, जिस तरीके से क्रो ने शुक डाउन ऑन मी, या मुझ पर गिराया, शुक डाउन शेक, शुक शेकन होता है ना, शुक हिलाया गिराया। The dust of snow, snow की डस्ट यानी कि जो बर्फ़ पेड़ के ऊपर जमी हुई थी, स्नो फ्लैक्स जो थे उनको मेरे ऊपर गिराया। From the hemlock tree has given my heart a change of mood, तो इसने मेरे हार्ट को, मेरे दिल को जो है एक चेंज ऑफ मूड दे दिया था, यानी कि वो मेरा पूरा का पूरा मूड चेंज हो गया था। पहले जो है पोइट किसी वजह से सैड मूड में है, पोइट जो है बर्बा अपने पूरे डे को ख़राब समझ रहा है और बहुत ही उदास है, लेकिन जैसे ही इस क्रो ने जब बर्फ़ को इसके ऊपर गिराया तो इसका मूड एकदम से चेंज हो गया। And saved some part of a day I had ruined, ruined मतलब बर्बाद कर देना, ख़त्म हो गया था जो, तो जो दिन मैंने अपने दिन को जिसको बिल्कुल बेकार समझ रखा था या जो दिन जो था वेस्ट चला गया था, उस दिन का कुछ पार्ट, मतलब पूरा दिन तो नहीं लेकिन कुछ पार्ट जो था उसको बचा लिया था। यहाँ पर इतना साफ बताया गया है। अब इसका हिडन मीनिंग जो है वो एक बार आपको एक्सप्लेन करती हूँ मैं। जो हिडन मीनिंग है उसका ये है बेटा कि आप इस पोइम में जो Robert Frost हैं पोइट, उन्होंने क्या मैसेज दिया है हमें कि जो, जो नेगेटिव थिंग है ना, positive change can take place through negative, negative things. मतलब क्या है कि जैसे ये नेगेटिव थिंग है सारी जो यहाँ मेंशन है, उनसे भी पॉजिटिव थिंग्स जो हैं, पॉजिटिव चेंज आ सकते हैं। मतलब छोटी छोटी चीज़ें जो हैं लाइफ में हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मान लो कोई पर्सन है, उसका दिन बहुत ख़राब जा रहा है, उसको हर जगह से कोई डांट मार रहा है या फिर बहुत बुरा ही दिन था उसका, अपने काम पूरे नहीं कर पाए, लेकिन एक आप उसको छोटा सा कॉम्प्लीमेंट दे दो, या तो उसने कोई काम किया तो आप बोल दो वाह आज तो ये काम तो अच्छा हो गया, तो उसको थोड़ी पॉजिटिव एनर्जी मिलती है और वही पॉजिटिव एनर्जी जो है उसको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करती है। और <clears throat> इसी तरीके से क्या है, अगर किसी का, का अच्छा दिन जा रहा है तो आप उसको नेगेटिव बोल दो तो उसका दिन ख़राब भी हो सकता है। तो नेगेटिव थिंग्स जो हैं उनमें से हम पॉजिटिव थिंग्स को ढूंढ सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि the little things can bring change in, can bring big change in our life. मतलब छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं ना उनसे भी बहुत बड़े बड़े चेंज आ जाते हैं। मतलब कि आप मैसेज की बात कर रही हूँ, पोइम ने दो तीन मैसेज बड़े क्लियरली हैं। पहला चीज़ कि पॉजिटिव नेगेटिव थिंग्स जो होती हैं वो भी पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं। दूसरा जो छोटी स्मॉल थिंग्स जो होते हैं ना उनको अगर चेंज कर लें हम तो बड़े बड़ी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। जैसे मान लो सुबह जल्दी उठने की आदत है, किसी को नहीं है, लेकिन अगर उसने इसका अडॉप्ट कर लिया तो फिर उसकी लाइफ में बहुत अच्छे और बहुत पॉजिटिव चेंज देखने के लिए मिल सकते हैं। और थर्ड इसी सेंस में हम यूज कर सकते हैं कि थोड़ी सी काइंडनेस जो है वो किसी की लाइफ को बना सकती है, किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है या लाइफ को सेव किया जा सकता है। Robert Frost ने अपनी इस पोइम के थ्रू ये मैसेज आपको दिया है, इसी का हिडन मीनिंग ये है, है ना बेटा। तो इस तरीके से ये पोइम हमने कंप्लीट कर ली है। और अगर एक लाइन में इसका पूछा जाए, the life gives us lot of changes to us in future, तो कहता है कि लाइफ जो है ना बहुत सारे मौके देती है आगे बढ़ने के लिए, हमें अपनी पुरानी चीज़ों को भी पकड़ के नहीं बैठे रहना चाहिए या आगे बढ़ने की कोशिश करते रहना चाहिए, ठीक है। ये छोटी सी पोइम थी, एक बार इसके क्वेश्चन आंसर देखो। अच्छा, हेमलॉक जो है, हेमलॉक का क्या मतलब बताया, एक पॉइजनस ट्री, एक जहरीला प्लांट है ये, जो कि विद स्मॉल फ्लावर्स, इसके छोटे छोटे फ्लावर होते हैं और बहुत ज़्यादा जहरीला प्लांट है, ठीक है। और र्यूड का मतलब है हेल्ड इन रिग्रेट, पछतावे इसके के साथ है, यानी कि ख़त्म समझ रहा था, फिनिश्ड या बर्बाद जो था, है ना। अच्छा, अब यहाँ पर देखो पोइम में क्या बताया गया, क्वेश्चन देखो इसके। The poem present a moment that seem simple but has a large significant significance, थोड़ा सा छोटा कर लें। Compare this with quotation from Robert Frost, always always a large and significant, a little thing touches a large thing. तो वही बात पूछ रहा है कि इस चीज़ को कंपेयर करना है, कोई ये कोटेशन दी थी Robert Frost ने कि हमेशा जो है ना लार्ज लार्जर सिग्निफिकेंस होता है, एक छोटी सी चीज़ भी है ना बड़े चेंज ला देती है, उसके बारे में सोचना है, कंपेयर करना है। ये टेक्सुअल क्वेश्चन तो नहीं है, लेकिन आपको एक एक्टिविटी दी है। What is a dust of snow? What does the poet say has changed his mood? How has the poet's mood change? पूरी पोएम में यही तो पढ़ा, Dust of snow क्या होती है, स्नो फ्लैक्स है ना, फ्लैक्स बर्फ़ के जो छोटे छोटे टुकड़े या बर्फबारी जब हो जाते हैं उसको स्नो, Dust of snow बोला गया। और मेटाफर का यूज है, ये भी ध्यान रख लेना। अब दूसरा बोलता है कि what does the poet say has changed his mood, कौन सी चीज़ थी जिसने उसका मूड चेंज कर दिया था, क्लियर है ना। The Dust of snow जो कि Crow के शुक, पेड़ को शुक करने के बाद गिरी थी वो, और कैसे मूड चेंज हो गया था, एकदम से नेचर की जो एक्टिविटी थी उसकी वजह से चेंज हो गया था। पहले अपने दिन को र्यूड समझ रहा था, लेकिन बाद में जो था वो पॉजिटिव एनर्जी से फील हो गया। अच्छा, नेक्स्ट है how does Frost present nature in this poem. The following question may help you to think about it. What are the birds that usually named in poem? कौन सी कौन से बर्ड हैं जो हम पोएम्स में देखते हैं? कुकू होती है बेटा, या नाइटिंगेल बोल दिया, जो ब्यूटीफुल और स्वीट जो वॉइस वाले वर्ड होते हैं उन्हीं को यूज करते हैं ना पोइट है। लेकिन इसने Crow को क्यों मेंशन किया है? तो बताया था स्टार्टिंग में पोइट Crow की इमेज किस लिए होती है। Crow जो है उसको बहुत अच्छा नहीं माना जाता, वैसे भी देखो उसकी आवाज़ के लिए भी बोलते हैं कोई जैसी आवाज़, वो कर्कश आवाज़ होती है जैसे, है ना, हार्श।
और दूसरा उसके फीचर्स भी इतने अच्छे नहीं होते, तो उसको वैसे ही नेगेटिव समझते हैं। अच्छा, hemlock tree जो है, why doesn't the poet write about a more beautiful tree such as a maple, oak और पाइन को कोई और सुंदर भी ले सकता था, hemlock को क्यों दिखाया? क्योंकि उसको दिखाना, उसका मैसेज तो यही था ना कि स्मॉल थिंग जिनको हम सिग्निफिकेंट समझते नहीं, जो इम्पोर्टेंट है ही नहीं, और वो भी पॉजिटिव थिंग्स लेके आ सकती हैं, है ना। What do the crow hemlock represent, joy और सोरो पहले ही बता दिया था भाई किससे रिलेटेड है। और what the snow that the crow shake hemlock tree stand for, किस लिए स्टैंड करती है, किसको रिप्रेजेंट करती है, तो ये चीज़ें ऑलरेडी हम बता चुके हैं। Have you ever have there been times when you felt depressed and hopeless, ये अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस बताना कि कभी ऐसा हुआ हो कि आप डिप्रेस फील कर रहे हो या बड़े ही निराश हो और कुछ ऐसा हो गया होगा। बहुत बार होता है वैसे, अगर अपनी पर्सनल लाइफ से आप देखोगे तो आपको एग्जाम्पल मिल ही जाएंगे। मदर ने डांट दिया है और या घर वालों ने सबने डांट दिया, लेकिन ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो बुला के आपको एक बार पूछ भी ले कि बेटा क्या हो गया, तो ऑब्वियसली जो गुस्सा है वो निकल जाता है। या फिर भाई बहन के साथ लड़ाई हुई, हर मदर आके बुला के पूछ ले कोई बात नहीं मैं डांट दूंगी ना, चाहे वो डांटे या ना डांटे, लेकिन एक वो जो थोड़ा छोटा सा पॉजिटिव एक्शन जो किसी ने लिया है वो चीज़ें चेंज कर देता है ना। बाकी अपने एक्सपीरियंस अपने अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये जो पोइम थी इसके क्वेश्चन आंसर थे, जैसे कि हम क्लास में करते आए हैं। सबसे पहले अपनी नोटबुक में अपने आप लिखने की कोशिश करोगे। जब आपका क्वेश्चन बन गया है, आपको लग रहा है कि ठीक है, तो अपनी उसी क्वेश्चन पे रहो, वरना फिर पीडीएफ में सेंड कर ही दूंगी। और आज के लिए जो डेली क्वेश्चन पूछती हूँ, आज के लिए क्वेश्चन है हमारा क्या कि इस पोइम में एलिट्रेशन का, है ना, एलिट्रेशन फिगर ऑफ स्पीच का यूज कितनी बार हुआ है। मैं बता चुकी हूँ, मैंने एग्जाम्पल्स के साथ बताया था कि यहाँ पर भी एलिट्रेशन है और यहाँ पर भी एलिट्रेशन है। तो क्वेश्चन आपका ये है कि एलिट्रेशन पोइट ने इस पोइम में कितनी बार यूज किया। देखते हैं लास्ट तक कौन पहुंचा है और किस किस ने सही जवाब दिया। अंकिता होती है, एक साहिल खुराना होता है, गर्वित होता है। ये तीन बच्चे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और रेगुलरली अपना नाम के साथ करेक्ट आंसर बता के जाते हैं, ठीक है। बाकी बच्चे भी, भी करना चाहिए अगर वीडियो लास्ट तक देखिए, और जंप कर गए हो तो आपने इस पार्ट को देखा ही नहीं होगा, फिर वो प्रॉब्लम आपकी है, क्लास में से ऐसे ही उठ के जाने वाली, ठीक है। चलो, till then take care and good bye.